देखो बच्चों क्वेश्चन नंबर एट में तुम्हें क्या करना है, कह रहे हैं एक bus stop है, ठीक है, उसको जो है इन्होंने बैरिकेड करा है, रोड से अलग हटाया है उसको, ठीक है, मतलब एक समझ लो एक बैरियर टाइप का लगा है। तो बैरियर किस चीज़ के लगे होते हैं यूजुअली? ऐसे कोनिकल शेप के सड़क पे तुम लोगों ने देखा होगा, जब सड़कें बनती हैं तो भी लगा देते हैं, ऐसे लगाते हैं नहीं लगाते हैं, ठीक है, वैसे कोनिकल शेप के तुम्हारे बैरियर्स लगा देते हैं, लगा दिए ऐसे पचास ये कोन है यहाँ पर, ठीक है, क्लियर। अभी कह रहे हैं इनको तुम्हें पेंट करना है, उसकी कॉस्ट निकालनी है। तो सबसे पहले तुम्हें यहाँ पर क्या चाहिए होगा बच्चों, इसका कर्व्ड Surface Area चाहिए होगा, है ही है कि नहीं? कर्व्ड Surface Area पे ही तो तुम लोग पेंट करोगे। तो देखो कर्व्ड Surface Area के लिए तुम्हें एल भी चाहिए, यहाँ पे तुम्हारे पास एच गिवन है, तो एल के लिए क्या फॉर्मूला है, पहले ये देखो आर निकालो, R is equal to D by two, diameter को टू से डिवाइड करो, ठीक है, तो फोर्टी डिवाइड बाय टू ये हो जाएगा तुम्हारे पास बीस सेंटीमीटर। यूनिट का यहाँ पे बहुत ख्याल रखना है, ठीक है, ये ट्वेंटी सेंटीमीटर आ गया, राइट, ये तो तुम्हारे पास आर आ गया। अब देखो एल जो है बच्चों, L square is equal to H square plus R square, है ना। तो यहाँ पर बच्चों तुम्हारे पास एक गिवन है, यहाँ पर एक वैल्यू गिवन है under root one point zero four is equal to one point zero two. ये सोचो ये क्यों गिवन है, इसलिए गिवन है बच्चों कि मुझे यहाँ पर जो है सारे यूनिट मीटर में लेने हैं, ठीक है। चलो अभी देखते हैं कैसे। तो देखो ये कितना हो जाएगा, हाइट वन का स्क्वायर, ठीक है, आर कितना है ट्वेंटी, इसको मैं मीटर में अगर करती हूँ तो ये कितना हो जाएगा पॉइंट टू, है ना, ठीक है। तो मुझे इसका स्क्वायर करना पड़ेगा यहाँ पर, राइट, ज़ीरो पॉइंट टू का स्क्वायर कर दो, ठीक है, क्लियर है। ये हो जाएगा one square plus zero point zero four, ये हो जाएगा एल कितना हो जाएगा वन पॉइंट ज़ीरो फोर, ये एल, एल स्क्वायर की वैल्यू आ गई वन पॉइंट ज़ीरो फोर, ठीक है। और तुम्हारे पास एल की one under root one point zero four है, ठीक है, ये वैल्यू तुमको गिवन है यहाँ पर, इसीलिए मैं कह रही हूँ कि सारे यूनिट तुम्हें अभी मीटर्स में ही रखने पड़ेंगे। तो देख लो कितना आसानी हो गई हमें यहाँ पर, ये आ जाएगा वन पॉइंट ज़ीरो टू मीटर्स, ये एल की वैल्यू आ गई, ठीक है। अब तुम्हारे पास एल मौजूद है तो तुम कर्व्ड Surface Area निकाल लोगे आसानी से। तो तुम्हारे पास एल कितना आ गया one point zero two metres, right. अब तुम्हें क्या करना है, कर्व्ड Surface Area निकालना है। चलो निकालते curved Surface Area, pi R L, ये हो जाएगा तुम्हारे पास three point one four into R कितना है तुम्हारा, R S zero point two, L कितना है तुम्हारा वन पॉइंट ज़ीरो टू, ठीक है। इन दोनों को भी मल्टीप्लाई कर सकते हैं, है ना। तो ये हो जाएगा three point one four into zero point two zero four, ठीक है, ये आ गया मीटर स्क्वायर। अभी रुक जाओ, अभी आगे नहीं करना, ठीक है। ऐसे तुमको पचास कोन चाहिए, ठीक है। तो मैं यहाँ पर कह सकती हूँ cardboard for making fifty boards, है ना, cardboard for making fifty bone fifty cones, कितना हो जाएगा बच्चों, इसमें तुम 50 मल्टीप्लाई कर दो, है ना। तो देखो 3.14 को मैंने अगर डेसिमल हटाती हूँ डबल ज़ीरो लगा दो, इसमें भी क्या कर सकते हैं, इसमें 1 2 3 लग जाएंगे, है ना, ठीक। और फिर 50 है, इंटू 50 से मल्टीप्लाई कर दो, ठीक। तो ये तुम्हारा आ जाएगा 0 से 0 गया और फाइव टू द टेन ज़ीरो, ठीक है। इसको करो तो ये तुम्हारे पास आ जाएगा 32.028 मीटर स्क्वायर, ठीक है। ये तुम्हारा क्या आ गया, 50 कोन का जो कर्व्ड Surface Area वो आ गया, ठीक। अब तुमको क्या निकालना है बच्चों, इनकी कॉस्ट निकालनी है, ठीक है। अब हमें कॉस्ट निकालनी पड़ेगी यहाँ पर, ठीक है ना। क्वेश्चन लेंदी है लेकिन इतना डिफिकल्ट नहीं है, आसान ही है क्वेश्चन, ठीक है। तो देखो बच्चों कैसे निकालोगे, cost of painting 1 metre square is equal to rupees twelve, बारह रुपये में एक मीटर स्क्वायर पेंट हो रहा है, ठीक है। तो तुम्हारा यहाँ पे टोटल तो इसकी कॉस्टिंग कितनी आ जाएगी, total cost will be 12 into यहाँ पर कितना आया था हमारा 32.028, ठीक है। नॉर्मल मल्टीप्लाई करो इसको तो you will get the answer as 384.366 rupees, ठीक है। This will be your answer, ठीक है। क्लियर है? वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना। Thank you for watching braino Solutions.